इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Preciolid Tablet एक एंटीबायोटिक दवा है जिसका उपयोग गंभीर बैक्टीरियल इन्फेक्शन के इलाज में किया जाता है। इसका इस्तेमाल फेफड़ों यानी कि निमोनिया, त्वचा और कोमल ऊतकों के इन्फेक्शन के इलाज के लिए किया जाता है। Preciolid Tablet को भोजन के साथ या बिना लिया जा सकता है, विशेष रूप से एक निश्चित समय पर। डॉक्टर द्वारा निर्धारित शेड्यूल के अनुसार आपको इसे नियमित रूप से लेना चाहिए। इसे रोज एक ही समय पर लेने से आपको इसे लेना याद रहेगा। जब तक आप पूरा कोर्स पूरा न कर लें तब तक इसे लेना बंद न करें, भले ही आपको बेहतर महसूस होने लगा हो। अगर आप इस दवा को बहुत जल्दी लेना बंद कर देते हैं तो इन्फेक्शन वापस आ सकता है या खराब हो सकता है। Preciolid Tablet के सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट में उल्टी, सिर दर्द, मिचली आना, रक्त कोशिकाओं की संख्या में कमी और डायरिया यानी कि दस्त शामिल हैं। ये आमतौर पर हल्के हैं, लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या कुछ दिनों से अधिक समय तक रहते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। इसका उपयोग करने से पहले अगर आपको किसी भी एंटीबायोटिक से एलर्जी है या किडनी या लिवर संबंधी कोई समस्या हो तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। आपको अपने डॉक्टर को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि उन पर इस दवा का असर पड़ सकता है या वे इस पर असर डाल सकती हैं। गर्भवती और स्तनपान करने वाली माताओं को इसका करने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।